दोस्तों, bukhar आने से पहले अपने शरीर को पता लग जाता है कि हाँ bukhar आने वाला है। तो अगर आपको ऐसा लगे कि आपको bukhar फीवर होने वाला है तो ये घरेलू तरीका आजमा लीजिए, आपको bukhar नहीं आएगा। जी हाँ दोस्तों, पूरी ईमानदारी से वीडियो बनाए हैं, सच्चा वीडियो है, तो वीडियो को पूरा देखना। और नीचे आपको लाल कलर का बटन दिख रहा है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरा हर अच्छा और ईमानदारी से बनाए वीडियो आप तक पहुँच पाए। दोस्तों नंबर वन चीज़, आपको हमेशा अपने घर में एक चीज़ रखनी है, वो रखनी है पीपल लिंडी। वो आपको आयुर्वेदिक की दुकान पर मिल जाएगी, वो आपको 20 से 30 रुपए की खरीद लाना है और हमेशा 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 के लिए अपने घर पर रख देना है। दोस्तों, जब भी आपको फीवर आने जैसा लगे और ऐसा लगे कि मुझे bukhar होने वाला है, तो आपको करना क्या है, आधे से भी कम चम्मच पीपल लिंडी लेना है और उसमें शहद को मिला देना है और जीबान से उसको चाट लेना है। उसको खाना नहीं है, उसको चाट लेना है और आधे से एक घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है और नहीं पानी पीना है। आपको जो bukhar आ रहा है वो उसके कीटाणु को वो पीपल लिंडी जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटी वो पूरी तरीके से ख़त्म कर देगी और जो आने वाला bukhar है वो आपको नहीं आएगा। दोस्तों, ये जो जड़ी बूटी है, ये जड़ी बूटी आज का इलाज नहीं है। जब पुराने समय में अपने बूढ़े दादाओं के पास, अपने बूढ़े बुजुर्गों के पास गोली दवाई नहीं हुआ करती थी, तब स्टन bukhar को रोकने के लिए इस तरीके का उपयोग किया जाता था। दोस्तों, मेरा सच्चा वीडियो कैसा लगा है? अगर आप भी चाहते हैं आपके परिवार को bukhar ना आए तो ये चीज़ लेकर लाकर रखिए और bukhar को दूर भगाएं।